जो मांगनी है यहां के विवंडी महानगर भालिक के आयुकत अमारे चत्रों में जब आमारे बच्चे लोग काम करें यह कंत्राटी कामगार है हमारे कामगार और गए उन लोग को ठाने बिने का अवर घर चालने का बहुत प्राब्लेम आ रहे है तबी हम लोग इदर क्यों खड़ी हो हमारे पेट में कुछ होना चाहिए कुछ मिलना चाहिए यह हमारे हक है हमारे आदमी को कुछ हो गया तो जिम्मेदारी है महानगर भाले का आयुकत रहेगी मुद्धारी हमारे आदमी कुछ मिलना चाहिए आज किम्मान वेतन अठाइस हजार रुपे लेकिन वो उनको 14 या 15 रुपे उटको देता है हम जब भी आदिकारी से मिलने को आ जाते तब वो हमको मिलते नहीं आज सायब मंत्रा ले गए हैं आज सायब भाहर गए हैं ऐसा है करके वो टाइम निकालते हैं मिवंडी का एक मशूर और जानामाना सूपर स्टोर वराइटी सूपर बजार हैं जहां आपको खाने पीने और किचन प्रोडक्स के अलावा उसरे कई जरूरी सामान भी कम रेट में मिलेगे हर संडे यहां पर सेल भी होती है जिसका फाइदा उठा सकते हैं वराइटी प्रांचिज है मंडई तीन बत्ती और खरक रोड विजिट जरूर करें अलो फ्रेंज लाइफ इन भी होंडी में आप सभी का स्वागत है इस वक्त हम मौझूद है भी होंडी महानगर पालिका के ठीक सामने यहां पर एक चुबा तड़के जो है यहां पर एक आंदोलन बै संहरा पर के खिलाफ महानगर पालिका के खिलाफ यहां पर नारेबाजी और यह अंदोलन जो है मकान जा झाइब देख सकते हैं जो पूरी आंदोलन जो है भीलाल महां अगर पालिका के एकदम फ्रं कैट पर जाकर जा चुका है और एक भीड निकली थी जो इस गेट को तोड़ते हुए आप देख सकते हैं यहां पर शुमा तो गेट के लिए। hard Beach सस्क्ति हैं यहांपर जो एक mr अंदुलंध यहां पर रुख चुका है इनकी मांगिन है कि यह कामगार है इनकी जो commitment होती हैं उनकीapatronics पेस्ट पर जो काम करते हैं उनकी payment जो है실ंप शटलीफ ने मिलती है और बहुत से पीएफ नहीं करते हैं जो एक नहीं मिल रहा इनको उसके लिए यह लोग सिलिप नहीं मिलती है और बहुत से पीएफ नहीं करते हैं जो एक नहीं मिल रहा है इनको उसके लिए लोग अंदुलन के और जितने खेड़े पाड़े हैं अधिवासी लाके मुल भूस सुईदा के लिए यह लोग काफी जादा तरस रहे हैं उसी चीज़ को लेकर आज सुबह से यह अंदुलन छड़ा गया था वागर अब दुपाहर के बाद हम जब देखते हैं तो यहां पर यह अं करेंगे तरफवासीत नहीं करेंगे तब तक यह इसी तरह से इसी जगे पर बैठे रहेंगे और यहीं पर खाएंगे हैं यही सब कुछ करेंगे- इनका इसा बोलना है अब देखने स्रमजवे संगटने का धरना अंदुलन चालो है हमारे जो मांगनी है यहाद के विवंडी महानगर भालिक के आयुक्त है हमारे चत्रों में हमारे बच्चे लोग काम करें यह कंत्राटी कामगार है हमारे उन लोग को जो पेमेंट टाइम पर नहीं मिलता है कि इन चाचान मैना उन पेमेंट नहीं देता है इसलिए हमारे जो कामगार वर्ग है उन लोग को खाने पिने का अवर घर चालने का बहुत प्राब्लेम आ रहा है इसलिए हम संगटक मुन एक मोर्चा और अंदुलन हमने महानगर पालिके में आयुजित किया है और हमारे विवंडी महानगर पाली के चत्रों में जो आदिवासी पाड़ा है गाव है उदर जो मुल्बत हक्का चाहिए हम लोग को वह नगर पाली का उदर कुछ करते नहीं इसलिए हम लोग हमारे जो मुल्बत हक्का है हमारा वह हमको देना चाहिए इसलिए हम यहां तब तक हम उठेंगे नहीं ऐसा चोचकर हम स्रमझेज़ पुरी करने के लिए इदर आ आ गया है लोग यह अच्छाट हुआ है जब तक हमारे मांगे पूरी नहीं होती तब तक हम लोग इदर ही रुखेंगे जब तक हमारे हमको लिख के नहीं देते अब यह आज से काम तक हम लोग इधर रुखेंगे है हमारी जो मांगी है और हमारा संगतक जो हम स्रमजवी संगतना हम काम कर रहे हैं हमारी मांगे जब तक पूर नहीं होती है तब तक हम यहाद धूप कॢ़ने और पानी रहने दो थंड़ा थंडा थंडिक रहने दो हमारे जो काम है जब तक हम इधर जो इतना उन मतलब पड़ रहे तबी हम लोग इह खड़े हो हमारे पेट में कुछ होना चाहिए जो मिलना करेंगे करेंगे जो हमारे आदमी को कुछ हो गाया तो क्यूंगि निकिन लिए उन लोगों जब यह चैली किस्क्राइब करेंगे तो हम लोग यहां तक फरिशादन लेका अभी तक कोई नहीं आया है जब तक आयेगे नहीं तब तक हम इधर रहेंगे जो रात भी हो जाएगे तभी हम इधर ही सोएंगे हम हमारा चुला लेके आएंगे फाटी लेके आए हमारा बरतन लेके आगए हम चावल लेके आगए हमारे कपड़ा भीप्ला सब लेके आए हम लोग हम इधर आज का रात र लगो तीन दिन लगो तबी भी हाम इधर रुखेंगे मेरा नाम सागर उश्या गोविन देशक है मैं इस्रमजवी संगटने का भीवंडी शर्तालू का अध्यक्ष में काम करता हूँ आज हमारा जो यहाँ बेमुदत ठीया अंदोलने समझवी संगटने के संस्तापक आधरने वेग बहु पंडित संस्तापी का आधरने विदुलता थाई पंडित उनके माजगर दर्शन के नुस्तार हम आज यहाँ बेमुदत ठीया अंदोलन चालू किया है यहाँ का जो माँनगर पालिका का कमिशनर है ओ एक गुम्बगरने की निंस होके बैठा है उसको हमने अब भुछ बार मिलके मिरंति अगरा किया है कि हमारे जो कामगार है जो बिवने दालू का बिवने माहनगर पालिका में जो हमको रोज पानी आता है ओ पानी आने के चायो धूप वो बरसाथ हो उसमें वो काम करते और उनका जो मेहनत का पैसा है वो एक बरकत नाम का जो कंट्राइक्टर है वो उनमें किमान वेतन के निसर जो पगार देना चाहिए आज किमान वेतन 28,000 रुपे लेकिन वो उनको 14 या 15,000 रुपे उनको देता है और यह सब आदिकारी उसको कंट्राइक्टर को अपने पिछे चुपाते हैं हम जब भी आदिकारी से मिलने को आ जाते तब वह हमको मिलते हैं आज सायब मंतरा ले गए आज सायब बहार गए ऐसा करके ओ टाइम निकालते हैं इसलिए आज हम बेमुदर ठी आंदुलों रखा है कि जब तक हमको वम्हार जो पेमेंड और उसका पूरा पइमेंड श्लिफ मिलता नहीं। अमारप पUरा पेमेंड कितना है। आमारे एसाईसी कितना कट होता है। अमार फीएज बीड फ्रॉत्ष कितना है। उसका ऐसığını पेमेंड वहाइं। आज 3-4 year dollar payment मिलता नहीं वह हमारी मांगए कि हर मैना मिलना चाहिए और कीमान वेतन की नुश्यर बना चाहिए और जो हमारे payment है जो हमको सरकार से payment मिलता है उसके हमको salary slip मिलना चाहिए उसके साथ विवंडी में जो आदिवसी पाड़े है आज आपको सबको पता होगा यहां के जो मंत्री है उनके हातों से आज बहुत करोडों का कामू का उदगाटन चालो है लेकिन हमारे उसमें आदिवासी एक ही पाड़े का उदगाटन नहीं किया या एक ही पाड़े का रस्ते का पैसा नहीं आप भी तक आया आज भी हम जो पाड़े में रहते हो आईसी परिस्तित है कि हम एक गाव में अच्छा रस्ता होगा गाव में अच्छी समशन मुमी होगी लेकिन हमारी इदर ना पिने के लिए पानी है ना समशन मुमी है ना समाज होले आज भी अगर आप जाओगे अपना गुर्चरम पड़ गाहित्री नगर है राम नगर है वहाँ आज भी गटारों के साप सपाई नहीं होती वहाँ जो ढखन लगाना चाहिए गटार का वो खुलर रहते हैं उसमें कई बार छोटे-छोटे बच्चे महिला है उसमें खड़े में गिर कर उनको चोटे लगी है इसलिए यह जो प्रशा लोग सेवक जैसे काम करते हैं वैसा आयुक्त काम नहीं करता पूरा प्रशार्शन को उपर भी उसका कट्रोल नहीं है और इसके लिए आम को यह प्रशार्शन जो कुमकरने की नींद्स होया है उसको आज हम जगाने के लिए इसमें शिरिफ आपके संगतन के लोग शामील आज हमारा स्रमजीव संगतने का खाली कामगार यूनिट और भिवंडी महानगर पाली के में जो पाड़े है वहां से पाच-पाच दस्तर आदमें हमने बुलाए इसमें पोगाव का ब्रामन पड़ा है पोगाव का आदिवसी पड़ा है गाहितरी नगर है राम नगर है दुरगा नगर है गुर्चरम पड़ा है अपना बंडारी कंपाउंड है कोंबड पड़ा है संगम पड़ा है राम बात्तर गाला टेमगर में जो आदिवसी पाड़ अब हादोपड गाप्टित॥ कंद्री के कि मैं मत्रे ने आज अख प्रेस कॉंप्रेस के दावा किया है कि केंद्रिय मंत्री से और हम प्रशारशन से निवेदन करेंगे कि आपने जो आज निवेदन की दिया है कि हर घर आप लेकिन हमारे घर में तो नहीं फिर भी हमसे पानी पत्टी यह सरकार प्रशारशन वसूल करती है तो जब तक आप हमको पानी का नल नहीं देते तब तक रुपया हमसे वो पानी पट्टी आप वसुल ना करे क्योंकि एक एक घरपट्टी के उपर 600-800-800 ऐसी पानी पट्टी लगी है और पानी आज उनके यहां नहीं है आज वहां के लोग पैदल आज़ी बाज़ी के जो पानी का यह रहता है वहां जाकर पानी लेते